यस बेटा, सेकंड फीचर है एग्रीमेंट। एग्रीमेंट जो पार्टनर में होगा वो तो या वर्बल हो सकता है या इन राइटिंग। राइटिंग में एग्रीमेंट हो तो उसको कहते हैं हम पार्टनरशिप डीड। बेटा it is not compulsory as per act की रिटर्न में ही एग्रीमेंट होना चाहिए, पर अगर रिटर्न में एग्रीमेंट हो तो ये हेल्पफुल रहता है फ्यूचर के लिए कि अगर कोई पार्टनर में कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो या कुछ डिस्प्यूट हो जाए तो अगर रिटर्न में एग्रीमेंट है, पार्टनरशिप डीड है, तो वो हेल्पफुल होती है वो उस डिस्प्यूट को अवॉइड करने के लिए। It is helpful to avoid any dispute in future. Third है बेटा बिजनेस। बिजनेस में फीचर है कि एक तो लॉफुल बिजनेस होना चाहिए और बिजनेस जो होना चाहिए वो अर्निंग प्रॉफिट्स, प्रॉफिट अर्न करने के लिए होना चाहिए। जैसे सोशल सोसाइटी जो होती है ये पार्टनरशिप नहीं हो सकती, चैरिटेबल जो ट्रस्ट वगैरह होते हैं ये भी पार्टनरशिप नहीं हो सकते। पार्टनरशिप में ज़रूरी है कि जो बिजनेस है that is for earning profits. अब जब हम एग्रीमेंट करते हैं पार्टनर्स में तो एक पार्टनर को हम एडमिट कर सकते हैं कि वो सिर्फ प्रॉफिट ही शेयर करेगा, लॉसेज में उसका कोई भी शेयर नहीं करेगा, वो सिर्फ प्रॉफिट्स में ही शेयर करेगा। नेक्स्ट है carried on by all or any of the partner acting for all. ये बेटा एक तरह से एजेंसी का ये फीचर शो करता है। जैसे फॉर एग्जांपल पार्टनर एक्स और वाई है, इनमें एक म्यूचुअल एजेंसी है, दोनों ही प्रिंसिपल हैं, दोनों ही एजेंट है। फॉर एग्जांपल अगर एक्स कोई भी वर्किंग करता है तो उसके लिए वाई भी बाइंडेड होगा, और अगर वाई भी कोई एक्ट करता है तो उसके लिए मिस्टर एक्स भी बाइंडेड होगा। तो बेटा ये जो मेन फीचर्स हैं पार्टनरशिप फर्म के, इनको आप माइंड में रखना। ये थ्योरेटिकल पोर्शन के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, केसेस भी आ जाते हैं कई बार तो उसके लिए भी बड़े इंपॉर्टेंट रहेंगे। मैं इन सब की PDF भी आपको भेज दूंगा।